हेलो गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर मैं बात करूंगा मेगापरी के बारे में। दोस्तों मेगापरी में एक छोटे से promo code को यूज़ करके कैसे आप घर बैठे लाखों रुपया अर्निंग कर सकते हो। मैं ऑलरेडी लाखों रुपया अर्निंग कर रहा हूँ, सिर्फ एक छोटे से promo code को यूज़ किया था, करीब तीन महीना मैंने यूज़ किया और अभी तक मैंने लाखों रुपया अर्निंग कर चुका हूँ। मैं बहुत ज़्यादा विड्रॉ भी ले लिया हूँ और अभी तक मेरे वॉलेट में एक लाख इक्यावन हज़ार समथिंग कुछ पड़ा हुआ है। ये रुपया मैंने कैसे अर्न किया है आज के इस वीडियो में बताऊँगा। सिर्फ एक छोटे से promo code को यूज़ करना है और आप भी अपने अकाउंट को वीआईपी अकाउंट में कन्वर्ट कर सकते हो और घर बैठे लाखों रुपया अर्निंग कर सकते हो। तो वीडियो को कैसे आपको कैसे मेगापरी को कैसे डाउनलोड करना है, कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे डिपॉजिट करना है, कैसे promo code को यूज़ करना है, यह बातें आज की इस वीडियो में होने वाला है। तो दोस्तों वीडियो को छोड़कर ना जाएं, पूरा देखें, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो चलिए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बताता हूँ इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए, यानी कि मेगापरी को डाउनलोड करने के लिए आप कोई भी ब्राउजर का यूज़ कर सकते हो। उस ब्राउजर में जाके आप उससे डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपको कंट्री फिल कर लेना है, करेंसी फिल कर लेना है, ईमेल आईडी डाल देना है। ईमेल आईडी आप जैसे ही डालोगे, ईमेल आईडी डालते ही उसके बाद आपको एक स्ट्रॉन्ग सा पासवर्ड बना लेना है। स्ट्रॉन्ग रिपीट पासवर्ड पे आपको डाल देना है। वही पासवर्ड जो आप बनाए हो उसी पासवर्ड को फिर से डाल देना है। पासवर्ड डालने के बाद अब दोस्तों आता है promo code. Promo code में आपको क्या डालना, promo code बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर promo code को आप सही से यूज़ नहीं करते हो तो फिर आपको बहुत ही दिक्कत होने वाला है। इसलिए दोस्तों promo code को आपको ध्यान से डाल लेना है। Promo code में आपको B100 डाल देना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट promo code है। अगर इस promo code को आप यूज़ करते हो तो आपको हंड्रेड परसेंट विड्रॉल और डिपॉजिट बहुत ही ईजी से हो जाएगा। अब दोस्तों कंपनी का कुछ रूल्स है जिस वजह से आपको इन चारों ऑर्डर बार पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसमें क्लिक करते हो, क्लिक करने के बाद आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। I am not a robot, I am not a robot पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसमें क्लिक करोगे आपको मोटरसाइकिल का पिक्चर फिल कर लेना। जिस जगह पे आपको मोटरसाइकिल दिख रहा है उस जगह को आपको फिल कर लेना। फिल करने के बाद आपको वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। जैसे आप वेरीफाई पर क्लिक करोगे आपको वेरीफाई हो जाएगा। वेरीफाई होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों आप जिस ईमेल आईडी को डाले थे उसी ईमेल आईडी में एक ओटीपी जाएगा, तो आपको सेंड कोड पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सेंड कोड पर क्लिक करोगे आपको उसी ओटीपी आपका उस ईमेल पे एक ओटीपी चला गया है। अब उस ओटीपी को आपको इसमें डाल देना है। मैं आपको पूरा फिल करके दिखा देता हूँ। ओटीपी को डालने के बाद आपको एक्टिव कर देना है। जैसे आप एक्टिव कर दोगे, एक्टिव करते ही आपका यूज़र नेम और पासवर्ड आ जाएगा। इसे आप स्क्रीनशॉट करके रख सकते हैं या कहीं नोट करके रख सकते हो। उसके बाद दोस्तों जैसे आप इसके नेक्स्ट कर दोगे, नेक्स्ट करते ही आपका जो है लॉगिन हो जाएगा। अब नेक्स्ट जैसे ही कर दिए हो आपका लॉगिन हो गया, आपका अकाउंट क्रिएट हो गया है। अब दोस्तों आपको डिपॉजिट कैसे करना है इसके बारे में आपको बता देता हूँ। तो डिपॉजिट करने के लिए आपको कॉर्नर में प्लस बटन देखने को मिल जाएगा। इस प्लस बटन को आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसमें प्लस बटन को क्लिक करोगे, क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपको बहुत सारा मेथड देखने को मिल जाएगा डिपॉजिट करने के लिए। आप कोई भी कंट्री से हो, आप जिस कंट्री से हो आपको लोकल मेथड देखने को मिल जाएगा। उस लोकल मेथड से आप डिपॉजिट एंड विड्रॉ कर सकते हो। फिलहाल मैं गूगल पे यूज़ करता हूँ तो मैं आपको गूगल पे से करके दिखाता हूँ। जैसे मैं गूगल पे को क्लिक करता हूँ, मेरे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ रहा है। दोस्तों सबसे पहले आपको अमाउंट डाल लेना है, ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट डालना है। उसके बाद गूगल पे नया नंबर डाल देना है, कस्टमर नेम डाल देना है और पेमेंट स्क्रीनशॉट। ये क्या है इसे समझने से पहले आपको और ट्रांजैक्शन आईडी, ये दोनों समझने से पहले आपको इसे गूगल पे आईडी को कॉपी करके गूगल पे में जाके पेस्ट करके पेमेंट कर लेना है। और पेमेंट करने के बाद पेमेंट हिस्ट्री में आपको एक स्लिप मिलेगा, उसी स्लिप में आपको बारह डिजिट का नंबर रहेगा, वही बारह डिजिट नंबर को आपको यूटीआर नंबर पे यानी कि ट्रांजैक्शन आईडी पर डाल देना है और उसी स्लिप का एक फ़ोटो स्क्रीनशॉट लेके स्क्रीनशॉट लेके आपको स्क्रीनशॉट ऑफ पेमेंट पर डाल देना है। जैसे डाल दोगे, डालने के बाद नीचे में आपको कंफर्म बटन मिल जाएगा, उसमें आपको कंफर्म कर देना है। जैसे आप कंफर्म करोगे आपका पाँच से दस मिनट के अंदर आपका जो डिपॉजिट है वो हो जाएगा। आई होप कि दोस्तों वीडियो आपको समझ में आ गया है। अगर किसी भी तरह का दिक्कत होता तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, मैं आपका जो भी प्रॉब्लम होगा वो सॉल्व कर दूंगा। मिलते हैं इस तरह के वीडियो लेके नेक्स्ट टाइम बेस्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।